मैं आपको एक रणनीति बता रहा हूं और ऐसी रणनीति बता रहा हूं, यकीन मानिए आचार्य चाणक्य की एक सीख अगर आपने इस्तेमाल कर ली, आप राजनीति में कभी फेल नहीं होंगे, आपको राजनीति में सफलता मिलना सुनिश्चित हो सकता है, आप राजनीति के धुरंधर बन सकते हैं साहब। और हम हम अक्सर क्या करते हैं, इतिहास भूल जाते हैं। इतिहास में जो घटनाएं घटी हमें उन्हें पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए। और इतिहास क्यों पढ़ा जाता है? ताकि जो गलतियां इतिहास में हमसे हुई हैं वो गलतियां ना दोहराई जाए। आचार्य चाणक्य चंद्रगुप्त को बोलते हैं, चंद्रगुप्त अगर तुम सफल होना चाहते हो, महान बनना चाहते हो, बड़े बनना चाहते हो, तो एक चीज गांठ बांध लो, जिसके बलबूते तुम सत्ता पर पहुंचे हो, हमेशा उनके लिए अवेलेबल रहना, उनके समस्याओं के समाधान करते रहना, उनसे दूर मत हो जाना। और यदि कोई और सत्ता में है, अगर तुम उसे हटाना चाहते हो तो सबसे पहले उन लोगों के पास जाओ जिनके पास ये ताकत है कि वो तुम्हें सत्ता में ला सकते हैं। और उस समय पर तो राजशाही होती थी, लेकिन राजशाही में भी अगर जनता हमारे साथ आ जाती थी तो जनता फंड भी करती थी, जनता सेना में भी जुड़ जाती थी, जनता लड़ाई भी लड़ती थी और जनता राजा की गद्दी को पलटने का काम करती थी, उस राजा को हटा दिया जाता था। और जब लोकशाही आचार्य चाणक्य ने स्थापित करी, जब दो सदन स्थापित कर दिए, तब आचार्य चाणक्य ने यही कहा कि चंद्रगुप्त, जिनके बलबूते तुम सदन में आए हो, जिन लोगों ने तुम्हें तुम पर विश्वास किया, तुम्हारे अपने लोग हैं, जो लोगों के वादे करके तुम यहां पर बैठे हो, उन लोगों के वादे को भूलना मत, उनसे किए गए वादे को निभाना। और चाहे कुछ भी हो जाए, किसी का साथ छूट जाए, कोई साथ आ जाए, फर्क नहीं पड़ना चाहिए। वो लोग जिन जिन्होंने तुम पर भरोसा किया, जो तुम्हारी टीम के मेंबर बने, जो तुम्हारे मंत्रिपरिषद के मेंबर बने, जिन लोगों ने तुम्हारे ऊपर तब भरोसा किया जब तुम्हारे पास संसाधन नहीं था, सपोर्ट नहीं था, कुछ नहीं था, उनका साथ कभी मत छोड़ना। और मैं आपसे भी कहना चाहता हूं, अगर इस रणनीति का इस्तेमाल कर लिया, और आज डेमोक्रेसी में क्या जनता ही जनार्दन है, जनता के पास पावर है, जनता आपको सब कुछ दे सकती है। जनता के पास पैसा है, जनता के पास ताकत है, जनता के पास वोट है, जनता के पास संगठन है। जनता आपके लिए अगर खड़ी हो जाएगी तो कोई माई का लाल नहीं पैदा हुआ जो आपको हरा दे, कोई ऐसा व्यक्ति पैदा नहीं हुआ जो आपको राजनीति में पछाड़ सके। कभी ऐसा नहीं होगा कि आप राजनीति के शिकार बन जाएं, बशर्ते कि जनता आपके साथ खड़ी हो जाए। लेकिन जनता के साथ झूठे वादे मत करना। एक बार अगर जनता को ये विश्वास हो गया कि मेरा नेता मुझसे भी झूठ बोल रहा है, बाकी सबसे झूठ बोले जनता स्वीकार कर लेगी, लेकिन उस वोटर से, उस जनता से जिसने आपको वोट दिया, अगर आपने उनको भी ठगा है, अगर आपने उनके साथ छल कपट किया है, तो एक बार तो जनता आपको सत्ता पर बिठा सकती है, लेकिन बार बार उस जनता से उम्मीद मत करना कि वो आपको सत्ता पर बिठा देगी। है, दो बार पांच बार हो सकता है आपको, आप दस साल के लिए समय दे दिया, पंद्रह साल के लिए समय दे दिया, लेकिन जनता ये देख रही होती है और आपको पता नहीं चल रहा होता, क्योंकि बहुत सारे वोटर बोलते नहीं। हमारे बहुत सारे सपोर्टर ऐसे होते हैं जो साइलेंट रहते हैं, वो बोलते नहीं है, ना हमारे अच्छे के ऊपर बोलते हैं ना बुरे के ऊपर बोलते हैं, लेकिन आहिस्ता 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 हम उनकी नजरों में गिर रहे होते हैं।
और हमें पता ही नहीं चलता। नेता को लगता है कि नहीं, यहाँ से वोट नहीं मिलेगा तो इस संप्रदाय का ले लेंगे, इसका नहीं मिलेगा, इस जाति का ले लेंगे, इसका नहीं मिलेगा, इसका ले लेंगे, नहीं तो यहाँ चले जाएँगे, नहीं तो उनके पास चले जाएँगे। एक बार अगर आपकी छवि बन गई कि आप धोखेबाज हैं, आप जनता के वोट तो लेना चाहते हैं, आप जनता का सपोर्ट तो लेना चाहते हैं, आप जनता से पैसा तो लेना चाहते हैं, लेकिन आप जनता के हित में काम नहीं करना चाहते। जिस जनता ने वोट देकर आपको खड़ा किया, आप उस जनता के साथ उसकी मुसीबत में खड़े नहीं होना चाहते, जनता आपको वोट नहीं करेगी। मैंने कई राज्यों में देखा है, आपने भी देखा होगा, लोग कहते हैं साहब हम काले चोर को वोट कर देंगे, इस पार्टी से नेता को वोट नहीं करेंगे। कई राज्यों में नई पार्टियों को वोट मिल जाता है, मौका मिल जाता है, सत्ता बन जाती है, पुरानी पार्टियों को उखाड़ के फेंक देती है जनता। कारण क्या था? क्योंकि उन नेताओं ने, उन पार्टियों ने बार बार उन्हें छला। उन्होंने देखा कि हमारी समस्याओं का समाधान नहीं हुआ, समय बीतता गया, ये नेता एमएलए बना, एमपी बना, मंत्री बना, मुख्यमंत्री बना, प्रधानमंत्री बन गया, लेकिन हम हम वहीं के वहीं रह गए। हमसे जो वादे किए उन वादों पर अमल नहीं किया गया, हमसे जो कमिटमेंट किया गया वो पूरा नहीं किया गया। और जब जनता जनता अपने आप को ठगा हुआ महसूस करती है, जनता को लगने लगता है कि उनके साथ छल कपट किया जा रहा है, धोखे से उनके वोट तो लिए जा रहे हैं, उन्हें गलत मुद्दों पर लेकर के जाया जा रहा है और उनके असली मुद्दों पर बात नहीं हो रही है, तो जनता उखाड़ कर फेंकना भी जानती है। इतिहास गवाह रहा है, भारत में भी और दुनिया में भी ऐसे बहुत सारे राजनेता थे जिनके बारे में कहा जाता था उनके नाम का कुत्ता भी खड़ा कर दो तो कुत्ता चुनाव जीत जाएगा साहब, और था भी, मैं नाम नहीं लूँगा। भारत में ऐसे राजनेता थे और बाहर भी ऐसे राजनेता थे, कहा जाता था इनके परिवार का कोई भी मेंबर खड़ा हो जाए, इनके घर का कुत्ता भी चुनाव लड़ ले तो वो भी पूरे मार्जिन से जीतेगा और सामने वाले की जमानत जब्त हो जाएगी। और जब जब जनता ने तय कर लिया कि उसको हराना है तो वो नेता खुद भी चुनाव लड़ा और हार गया, अपनी जमानत नहीं बचा पाया साहब। ऐसे ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं भारत की राजनीति में, तो भरे पड़े ऐसे एग्जाम्पल। तो ये ये आचार्य चाणक्य ने जो उस समय कहा वो तब भी सच था और आज भी सच है। जो लोग आपके सपोर्ट में तब खड़े हैं जब आपके पास कुछ भी नहीं है, जो लोग आपकी बातों पर भरोसा कर रहे हैं, जो आपके कमिटमेंट पर पैसा लगाने को, समय लगाने को, संसाधन लगाने को तैयार हैं, आपने उनका साथ देना है। उनकी मुसीबत में, उनकी दिक्कत में आपने उनके साथ खड़े होना है, आपने उनका सहयोग करना है, आपने उनका सपोर्ट करना है, आपने उनका साथ नहीं छोड़ना। हाँ, वो साथ छोड़ना चाहे तो छोड़ जाए तो कोई दिक्कत नहीं, आपकी टीम का कोई मेंबर हो सकता है जो साथ छोड़ गया, उसकी वो लगा कि आप ठीक नहीं है, कोई बात नहीं, आपने नहीं छोड़ना। अगर किसी ने एक दिन भी आपका सपोर्ट किया, आपका सहयोग किया, थोड़ा सा भी पैसा, थोड़ा सा भी संसाधन आपके लिए लगाए, कुछ भी आपके लिए मदद की है, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से, पारिवारिक रूप से, किसी तरह से भी आपके साथ खड़ा रहा है, यह आपका दायित्व बनता है, आप उसका साथ कभी ना छोड़ें। और खासकर से तब जब आपको पता है वो दिक्कत में, जब आपको पता है वो परेशानी में, जब आपको पता है वो मुसीबत में है, जब आपको पता है आज उसको सबसे ज्यादा आपके सपोर्ट की, आपके सहारे की, आपके साथ की जरूरत है, ऐसे समय पर साथ छोड़ देना, इससे बड़ा धोखा कुछ नहीं हो सकता। जब आपको पता है कि व्यक्ति मेरे भरोसे पर बैठा है, ये व्यक्ति मेरे भरोसे पर है, मेरे विश्वास पर है, मैं साथ हूँ तो ये व्यक्ति काम कर जाएगा, लेकिन अगर मैंने साथ छोड़ दिया तो दिक्कत हो जाएगी, ऐसे समय पर साथ मत छोड़िए।